दिल्ली में धार्मिक इस्थिलों के आसपास मांस बेच्टे पर प्रतिबंध लग गया है। मंदिर मस्जिद, गुर्द्वारा और सम्षान घाटों के 150 मीटर के दायरे में मीट की दुकाने अप नहीं खुलेंगी। दिल्ली नगर निगम ने 54 प्रस्तावों को मंजूरी दी, जिसमें मीट शॉप लाइसेंस पॉलिसी भी शामिल है। नई पॉलिसी के तैब किसी भी धार्मिक इस्थल और मांस की दुकान के बीच नियुनितम दूरी 150 मीटर होगी। मस्जित समित या इमाम से नो अब्जिक्शन सर्टिफिकेट लेकर मस्जित के पास मांस की विक्री की जा सकेगी। अलाकि मस्जित के 150 मीटर के दाएरे में पॉर्क बेचने पर सक्त पाबंदिर लगाई गई है। वेटरिनरी सर्विसेज डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन जारी होने के बाद नई मीर्शॉप लाइसेंस पॉलिसी लागू हो जाएगी। MCD ने कहा कि लोगों की धार्मिक भावनाओं को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है।